तो अब हमारा टॉपिक जो स्टार्ट हो रहा है वो हो रहा है Promoter का। Promoter और जो इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस है हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। देखो, मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि Promoter जो है ये कंपनीज एक्ट 1956 में इसके बारे में कुछ भी प्रॉपर डेफिनेशन गिवन नहीं थी। कंपनीज एक्ट 2013 ने इसको पहली बार डिफाइन किया था कि Promoter कौन होता है। ठीक है, दो वर्ड आपके सामने आ गए हैं। एक वर्ड आया इनकॉर्पोरेशन। इनकॉर्पोरेशन का मतलब कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो जाना गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स में। ठीक है, अब आया Promoter. तो मैं आपको Promoter के बारे में कुछ बातें बता देता हूँ। आजकल आप स्टार्टअप के बारे में बड़ा बात करते हो ना, स्टार्टअप स्टार्टअप ये वाली स्टार्टअप वो वाली स्टार्टअप। तो अगर आप स्टार्टअप की बात करते हो तो मैं आपको बता देता हूँ कि स्टार्टअप में आप एक टर्म पढ़ते हो, को फाउंडर पढ़ते हो ना, फाउंडर पढ़ते हो या को फाउंडर पढ़ते हो कि इस इंसान ने इस कंपनी का एक पर्टिकुलर कोई पर्सन जो है वो उस कंपनी का है फाउंडर, या हम बोलते हैं को फाउंडर। ठीक है, ओला के लिए आप बोलते हो ना ऐसा, ओला के लिए या उबर के लिए। Uber is not an Indian company, Ola तो इंडियन कंपनी है। तो आप इन कंपनीज़ के लिए बोलते हो कि ये जो कंपनी है इनका ये फाउंडर भविष्य अग्रवाल जो है वो ओला का ओला का फाउंडर है। फिर आप रितेश अग्रवाल की बात करते हो, ओयो रूम्स का फाउंडर। तो these are basically, ये लोग कौन है? ये लोग होते हैं Promoter. ये लोग कौन होते हैं? Promoter. Promoter वो इंसान है जिसके दिमाग में ये आइडिया आया था कि मुझे कंपनी स्टार्ट करनी है, मुझे एक कोई कंपनी स्टार्ट करनी है, मुझे एक बिजनेस स्टार्ट करना है, वो होते हैं Promoter. धीरूभाई अंबानी रिलायंस के Promoter थे, अब मुकेश अंबानी Promoter है। अब आप बोलोगे सर मुकेश अंबानी ने रिलायंस की शुरुआत नहीं की थी। मुकेश अंबानी ने शुरुआत नहीं की थी, शुरुआत उनके फादर ने की थी। मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ इस बात से, लेकिन जब हम डेफिनेशन को देखेंगे ना तो वहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि जिस इंसान का कंपनी के ऊपर कंट्रोल है एट this moment, वो भी Promoter होता है। तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में रिलायंस का Promoter मैं बन जाऊं। I am not the founder of Reliance, लेकिन अगर मेरे पास रिलायंस का क्या आ जाए, कंट्रोल, क्या आ जाए, कंट्रोल। अच्छा इमेजिन करो, किसी मूवी का सीन इमेजिन करो, शोले मूवी का सीन इमेजिन कर लो।
ठीक है, जिसमें कि मान लो शोले मूवी में शायद ऐसा हुआ हो कि धर्मेंद्र ने जो गब्बर सिंह को ऐसे पकड़ रखा है, ठीक है, अपने ऐसे गर्दन दबा रखी है, अपने हाथ से उसकी गर्दन को दबा रखा है, तो धर्मेंद्र के पास गब्बर सिंह का क्या था, या जय वीरू के पास उसका क्या आ गया, उसकी गर्दन पे आ गया कंट्रोल, पकड़ जिसको हम बोलते हैं। तो आपके पास जब किसी कंपनी में कंट्रोल आ जाए तो भी आप उस कंपनी के प्रमोटर बन सकते हो, यू कैन बी प्रमोटर। अगर आप उसके को फाउंडर तो भी आप क्या बन जाओगे, उसके प्रमोटर बन जाओगे। लेकिन मैं सारी बातें आपको बताऊंगा, अभी एक एक करके सारे एस्पेक्ट को डिस्कस करेंगे। देखो, हमने एक डेफिनेशन डिस्कस की थी प्राइवेट कंपनी किसमें, section 2 clause 68 of the companies act, 2 clause 68 of the companies act, and section 2 clause 69 किसका है, प्रमोटर का। ये सब सेक्शन नहीं है, दीज आर क्लॉजेस, इनको आप सब सेक्शन रीड नहीं करोगे, इनको आप क्लॉज रीड करोगे। कंपनीज एक्ट में सेक्शन 2 के अंदर जितनी भी डेफिनेशन है वो सारे के सारे क्लॉज हैं, वो सारे के सारे क्लॉज हैं, वो सारे के सारे सब सेक्शन नहीं है। और सब सेक्शन कब पढ़ते हैं? सब सेक्शन हम तब पढ़ते हैं जब दो प्रोविजंस के बीच में कनेक्शन हो, जब दो प्रोविजन बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो तो हम बोलेंगे क्लॉज, तो हम बोल देंगे क्लॉज। तो सेक्शन 2 में जितनी डेफिनेशन है वो सारी इंडिपेंडेंट है, इसलिए वो क्लॉज है, इसलिए वो सब सेक्शन नहीं है। ठीक है, तो प्रमोटर कौन है? पहला आ गया who has been named as such, जिसको प्रमोटर नाम से आइडेंटिफाई किया गया है, किसमें? इन ए प्रोस्पेक्टस, किसमें? कंपनी के प्रोस्पेक्टस में, जिसकी डेफिनेशन को हम सेक्शन 2 क्लॉज 70 में पढ़ते हैं। 68 में प्राइवेट कंपनी, 69 में प्रमोटर, 70 में प्रोस्पेक्टस, 71 में पब्लिक कंपनी। ठीक है, और ठीक है 2 क्लॉज 69 की डेफिनेशन को बता रहा हूं, और is identified, is identified by the company. तो प्रमोटर वो भी इंसान हो सकता है जिसने कंपनी की शुरुआत करी हो, और आगे चल के वो भी हो सकता है जिसके पास कंपनी का कंट्रोल आ गया हो, वो भी फिर कंपनी का प्रमोटर बन सकता है। जिस इंसान ने कंपनी की शुरुआत करी वो कब तक उस कंपनी में रहेगा? अपने पूरे लाइफ टाइम रहेगा। मैं बोल सकता हूं कि स्टीव जॉब्स एप्पल के प्रमोटर, मैं बात बिल्कुल मान सकता हूं आपकी, बट क्या स्टीव जॉब्स अब इस दुनिया में हैं? नहीं सर, स्टीव जॉब्स तो अब इस दुनिया में नहीं है, उनकी तो डेथ बहुत साल पहले हो चुकी है, 2011 if I am not wrong. In 2012 Steve in 2011 Steve Jobs passed away.
अब इतने साल बाद भी एप्पल में Promoter तो है ही ना, बिना Promoter की कंपनी कैसे काम कर रही है। धीरूभाई अंबानी ने शुरुआत की थी, Promoter थे वो रिलायंस के, लेकिन अब Promoter कौन है? अंबानी फैमिली Promoter है। इस बात को समझो, इस बात को समझने की कोशिश करो। तो देखो मैंने जो डेफिनेशन लिखी, मैंने लिखा who has been named as such in a prospectus और इज आइडेंटिफाइड बाय द कंपनी, लिखा मैंने आइडेंटिफाइड बाय द कंपनी, किसमें? इन दी एनुअल रिटर्न। तो आपको ये पता करना है कि सर मुझे एक कंपनी का Promoter पता करना है, मैं कैसे पता लगाऊं? ठीक है, आपने ये बोल दिया मुझे एक कंपनी का Promoter पता करना है, मैं कैसे पता लगाऊं? तो मैं बोलूँगा ठीक है उस कंपनी का प्रोस्पेक्टस देख लो, उस कंपनी का प्रोस्पेक्टस देख लो, और प्रोस्पेक्टस में नहीं है, नहीं है तो उसका एनुअल रिटर्न में देख लो। किस में देख लो? एनुअल रिटर्न में देख लो। जिस एनुअल रिटर्न की बात हम किस में करते हैं? सेक्शन 92 ऑफ द कंपनीज एक्ट में करते हैं। किस में बात करते हैं हम इसकी? Section 92 of the companies act. ठीक है, इतनी बात तो समझ में आ गई, लेकिन मेरे को अब ये समझ में नहीं आया सर ये प्रोस्पेक्टस, ये एनुअल रिटर्न। तो मैंने सोचा कि ठीक है एक काम करता हूँ, मैं आपको ज़रा दिखाता हूँ प्रोस्पेक्टस और आपको मैं दिखाता हूँ एनुअल रिटर्न भी। ठीक है, तो ये देखिए ज़रा, ये आ गया प्रोस्पेक्टस और ये आ गया हमारे सामने एम जी टी सेवन। ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? M G T seven, annual return other than O P C and small companies. ठीक है, तो देखें इसको। ओके, तो मैंने पहले क्या बताया कि जिसको कंपनी के प्रोस्पेक्टस में, किसमें? कंपनी के प्रोस्पेक्टस में जिसको कि Promoter दिखा रखा है। तो मेरे पास ये एक कंपनी का ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है, इसको डी आर एच पी बोलते हैं, जो एक्सारो कंपनी ने, एक्सारो टाइल्स लिमिटेड कंपनी है, जिसने सेबी के पास फाइल किया था। ठीक है, तो ये डी आर एच पी जो है, ये डी आर एच पी, अ, पुराना है, बट इट डजेंट मैटर, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पुराना हो नया हो हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता, ये सिर्फ आपके एग्जाम्पल के लिए है। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए है, और इसका पर्पस सिर्फ ये बताना है आपको कि देखो इसमें Promoter का नाम लिखा होता है, ये कंपनी का प्रोस्पेक्टस हमारे सामने, और ये देखो नाम, our promoters mister Mukesh Kumar Mittal, mister Kiran Kumar Mittal, mister Dinesh Bhai Patel, and mister Ramesh Bhai Patel, ठीक है, गुजराती हैं, आई थिंक ये लोग गुजराती हैं। ये यहाँ पे प्रमोटर्स के नाम आ गए, ठीक है, आप पढ़ पा रहे हो। ये देखो, ये मैंने कंपनी के प्रोस्पेक्टस से ये नाम निकाले हैं। किससे निकाले हैं ये मैंने? ये नाम जितने भी आप यहाँ पढ़ पा रहे हो ये कंपनी के प्रोस्पेक्टस में लिखे हुए हैं। ऊपर आपने देखा लिखा हुआ था D R H P, draft red herring prospectus of the company. Exxaro tiles limited का ये प्रोस्पेक्टस है। ये शायद 500 पेजेस का नहीं, three six, three sixty two pages का ये प्रोस्पेक्टस है, ठीक है। लेकिन उसमें से हमारे काम की वो एक लाइन थी जो मैंने आपको बता दिया कि किसी भी कंपनी के प्रमोटर पता करना हो तो ये एक तरीका है, ऐसे पता कर सकते हैं। तो प्रमोटर कौन है? जिसका नाम कहाँ लिखा हो, जिसका नाम यहाँ लिखा हो। और हम क्यों आइडेंटिफाई कर रहे हैं ये आपको धीरे धीरे पता लगेगा, क्योंकि कंपनीज एक्ट में ऐसे बहुत सारे सेक्शंस हैं जिनमें कि प्रमोटर की लायबिलिटी आती है अगर कंपनी में कुछ गलत हो रहा है तो, कुछ गलत हो रहा है, अगर इस प्रोस्पेक्टस में कोई मिस स्टेटमेंट होगा, कोई गलत इंफॉर्मेशन होगी ना, तो इनकी लायबिलिटी आ सकती है, इनके अगेंस्ट में फिर केस चलेगा, इनके अगेंस्ट में सिविल क्रिमिनल लायबिलिटी जो है वो अराइज हो सकती है। इसलिए हम प्रमोटर को पढ़ते हैं। आगे मेरी बात समझ में? अब देखो, तो पहला हमने पॉइंट क्या देखा कि वो प्रमोटर वो है जिसका नाम किसमें लिखा हो, who has been named as such in a prospectus और is identified by the company in the annual return. तो हर कंपनी को अपनी एक एनुअल रिटर्न फाइल करनी होती है। क्या फाइल करनी होती है? एनुअल रिटर्न। और एनुअल रिटर्न के लिए फॉर्म होता है M G T seven, M G T seven. इसके बारे में हम section 92 of the companies act में अच्छे से पढ़ते हैं। और अगर ओपीसी कंपनी है या स्मॉल कंपनी है तो उस केस में क्या होता है, उस केस में सेवन ए यूज होता है, ठीक है, M G T seven A use होता है। तो यहाँ पे ये हमारे पास एम जी टी सेवन का फॉर्म आ गया। ये फॉर्म मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि देखो इसमें एक सेक्शन आएगा, ठीक है, इसमें एक सेक्शन आएगा जो सेक्शन हमें देखना चाहिए जिसमें ये प्रमोटर के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, जिसमें प्रमोटर्स के बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन गिवन है। ये देखिए, तो ये कंपनी की एनुअल रिटर्न कुछ ऐसे फाइल होती है, इस फॉर्म में फाइल होती है, और इस फॉर्म में ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना शेयर होल्डिंग पैटर्न, किसका, प्रमोटर्स का। तो यहाँ प्रमोटर्स के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो डिमांड करता है, आरओसी के पास फाइल करनी होती है वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन जो फाइल करनी होगी उसमें हमें प्रमोटर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन देनी होगी। तो यहाँ पे जिन लोगों को प्रमोटर दिखाया गया है इस फॉर्म में, इस एम जी टी सेवन में, जिसको हम बोलते हैं क्या, annual return of the company. चाहे देखो आइदर वो कंपनी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो, चाहे वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी हो, उन सबको अपनी एनुअल रिटर्न फाइल करनी पड़ती है।
तो उसमें जिस पर्सन का नाम दिखा रखा है कि हाँ संयोग व्यास, तो संयोग व्यास उस कंपनी का क्या बन गया, उस कंपनी का Promoter बन गया, क्योंकि उसके एनुअल रिटर्न में मेरा नाम है। मेरा नाम एनुअल रिटर्न में नहीं है, मेरा नाम प्रोस्पेक्टस में है, तो भी मैं कंपनी का क्या हूँ, तो भी मैं कंपनी का Promoter हूँ। ठीक है, तो ये पहला तरीका है Promoter को पहचानने का, Promoter को आइडेंटिफाई करने का। मैंने सोचा था कि मैं आपको रिलायंस की एनुअल रिटर्न डाउनलोड करके दिखाऊं, तो मैंने इसके लिए इनफैक्ट फ़ीस भी पे की थी एमसीए, लेकिन कुछ साइट में कुछ प्रॉब्लम आ गया, फ़ी तो मैं पे कर चुका था। I wanted download कि मैं रिलायंस की एनुअल रिटर्न डाउनलोड करूं और वहां पे मैं आपको रिलायंस के प्रमोटर्स दिखाऊं, लेकिन खैर मेरा पर्पस पूरा हो गया। मैंने आपको प्रोस्पेक्टस भी दिखाया और मैंने आपको एनुअल रिटर्न भी दिखा दी और आपको बता दिया कि Promoter कैसे ढूंढते हैं। ठीक है, उसके बाद अगला पॉइंट, Promoter की डेफिनेशन जो है वो यहाँ ख़त्म नहीं हुई है। उसके बाद लिखा हुआ है who has control, who has control. देखो ये वाला मेरा एक्शन याद रखो, ठीक है। इमेजिन करो कि मैंने किसी की गर्दन को ऐसे दबा रखा है, किसी की गर्दन पे मेरा कंट्रोल है, तो उसकी लाइफ में मेरा कंट्रोल आ गया, उसकी ज़िंदगी पे मेरा कंट्रोल आ गया, क्योंकि मैंने उसकी गर्दन को दबा रखा है अभी के लिए। तो वो बच के निकल जाए वो अलग बात है, लेकिन अभी के लिए मेरा क्या है उसके ऊपर कंट्रोल, कंट्रोल, कंट्रोल आपका किसी और के ऊपर है, अपने आप पे कंट्रोल नहीं है, किसी और के ऊपर आपका कंट्रोल है। देखो डॉग ओनर का कंट्रोल में डॉग पे होता है ना, या कई बार टाइगर्स को, एलिफेंट को जो ट्रेन करते हैं, उनके ट्रेनर्स का भी उनके ऊपर क्या होता है, कंट्रोल होता है। वो जो कमांड उनको देंगे ना वही करेगा, ऐसा ही होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टाइम है, मैं मेरे घर में एलेक्सा को बोलता हूँ, एलेक्सा ये वाला गाना प्ले कर दो, ठीक है, तो it may possible. अभी मैं ज़ोर से नहीं बोलूँगा एलेक्सा, मैं ज़ोर से बोलूँ पता लगा एलेक्सा गाना प्ले करना स्टार्ट कर दे हमारी रिकॉर्डिंग के बीच में, ठीक है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टाइम है, तो हमारा भी चीज़ों के ऊपर क्या होता है, कंट्रोल होता है, वॉइस कमांड से चीज़ें काम करती है ना। तो यहाँ पे हम बात करें उस इंसान के जिसका क्या है, कंट्रोल। तो यहाँ पे ये बात याद रखना, ये वो पर्सन है जिसका नाम एनुअल रिटर्न में ना हो, एनुअल रिटर्न में ना हो, प्रोस्पेक्टस में चाहे नाम ना हो, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमें सिर्फ ये जानना है कि उसका कंट्रोल है over the affairs of the company, company के काम काज पे, कंपनी के डिसीजन मेकिंग पे कंट्रोल है। Now this could be directly और इनडायरेक्टली, ये डायरेक्टली भी हो सकता है और this could be indirectly.
ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कैसे होता है? ठीक है, इनडायरेक्टली तो आप समझ गए होंगे। मेरे पास मान लो किसी कंपनी के 90% शेयर्स हैं, तो मेरे पास किसी कंपनी के 90% शेयर्स हैं तो उस कंपनी में वही होगा जो मैं चाहूँगा, because I am the majority share holder. मेरे पास एक कंपनी के 90% शेयर्स हैं, 90 नॉट 19। तो आप बोल दोगे हाँ सर आपके पास डायरेक्ट कंट्रोल आ गया। क्या आ गया? डायरेक्ट कंट्रोल आ गया। अब मान लो, ठीक है, अब मैं बात कर लेता हूँ इनडायरेक्टली की, इनडायरेक्टली की बात कर लेता हूँ। अब मेरे पास एक कंपनी के 90% शेयर्स हैं एंड दैट कंपनी होल्ड्स, ठीक है, मेरे पास जो कंपनी है उस मेरे वाली कंपनी, मेरे पास एक कंपनी के 90% शेयर्स हैं और वो कंपनी, ठीक है, वो कंपनी जो है वो कंपनी होल्ड करती है 85% शेयर्स इन विप्रो। कितने शेयर्स होल्ड कर रही है? 85% शेयर्स इन विप्रो। लेकिन जिस कंपनी के पास 85% शेयर्स हैं उस कंपनी के भी 90% शेयर्स किसके पास में है? मेरे पास में है। मतलब तुम जिस, तुम जिस स्कूल के टीचर हो ना, उस स्कूल का मैं हेडमास्टर हूँ, और I am the trustee of that school, जिस स्कूल के तुम प्रिंसिपल हो, या तुम जिस, गेटिंग ए पॉइंट। तो अल्टीमेट कंट्रोल किसके पास में है? अल्टीमेट कंट्रोल मेरे पास में है। तो कंट्रोल कुड बी डायरेक्ट और it could be indirect. Directly simply गए 90% शेयर्स खरीद लिए, या आप उसकी पेरेंट कंपनी के पास गए और आपने पेरेंट कंपनी के शेयर्स खरीद लिए। किसके स्टॉक खरीद लिए आपने? आपने उस कंपनी के पेरेंट कंपनी के स्टॉक्स खरीद लिए। तो पेरेंट कंपनी के स्टॉक खरीदते ही अपने आप जो कंपनी है वो आपके पास में ही आ गई। Getting a point? Is it clear? So who has control over the affairs of the company directly or indirectly? Indirectly, समझ गए, whether as a shareholder, ठीक है, whether as a shareholder, मतलब शेयर होल्डर की कैपेसिटी में आप होल्ड करते हो, साथ में मान लो आप डायरेक्टर हो और अदरवाइज किसी भी तरीके से आपके पास क्या आ जाए, उसका कंट्रोल आ जाए। आप देखो यहाँ पे एक बात अब याद रखना कि जो टर्म है ना कंट्रोल, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसलिए मैंने इस टर्म को अभी ऊपर ऐसे हाईलाइट किया था, क्योंकि एक तो जो कंट्रोल टर्म है ना, ये कंपनीज एक्ट में सेक्शन 2 क्लॉज 27 में डिफाइंड है। किसमें है? सेक्शन 2 क्लॉज 27। और 2 क्लॉज 27 कहता है that control shall include राइट टू अपॉइंट। तो कंपनीज एक्ट में ना कंट्रोल वर्ड को पूरी तरीके से क्लियर कर रखा है कि कंट्रोल वर्ड का क्या Meaning है। हमने बोल दिया ना मेरे पास एक दूसरी कंपनी का कंट्रोल है, तो ये कंट्रोल कैसे, ये समझो। ये कंट्रोल ऐसे है कि उसके मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स को मैं अपॉइंट कर सकता हूं, मेजोरिटी ऑफ द डायरेक्टर्स, ठीक है। और टू कंट्रोल, अच्छा मान लो अदानी जो कंपनी है, Adani limited, Adani limited company में पंद्रह डायरेक्टर्स हैं, फिफ्टीन डायरेक्टर्स, और पंद्रह में से ना मेजोरिटी निकालते हैं, आठ डायरेक्टर जो है ना वो मैं अपॉइंट कर सकता हूँ या मैं रिमूव कर सकता हूँ। मेरे पास राइट है डायरेक्टर अपॉइंट करने का। आप बोलोगे सर कैसे आपके पास ये राइट? मैंने बोला मैंने उस कंपनी के शेयर्स ले रखे हैं, और शेयर्स खरीदने का मतलब आपने कंपनी को खरीद लिया। बस ये डिपेंड करता है आपने मेजोरिटी ऑफ शेयर्स खरीदे हो, क्या खरीदे हो, मेजोरिटी। तो मैंने कहा मेरे पास अदानी के 75% शेयर्स हैं, अदानी लिमिटेड जो कंपनी है उसके 75% शेयर्स मेरे पास में है, इसलिए मैं उस कंपनी के मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकता हूं। Is that clear? तो कंट्रोल कैसे आया? कंट्रोल का मतलब ये है कि जब आप उस कंपनी के मैनेजमेंट को कंट्रोल कर सको, मैनेजमेंट, कंट्रोल दी मैनेजमेंट और पॉलिसी डिसीजंस, पॉलिसी डिसीजंस, ठीक है, चाहे वो एक पर्सन खुद कर ले या हम उसको बोलते हैं person acting in concert, PAC. PAC, PAC मतलब पर्सन एक्टिंग इन कॉन्सर्ट। मेरे पास वो जो कंट्रोल है वो मेरे किसी फैमिली मेंबर्स के थ्रू कंट्रोल है। मैंने बोल दिया 75% शेयर्स है, 75% शेयर्स में 60% शेयर मेरे पास में है, 15% शेयर मेरी वाइफ के पास में है, कितने हो गए? 75% शेयर्स हो गए। तो ये पर्सन और पर्सन एक्टिंग इंडिविजुअली और इन कॉन्सर्ट, ठीक है, तो यहाँ पे चाहे वो होल्ड कर रहा हो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, ये कंट्रोल का मतलब है। और मैं इसलिए आपको कंट्रोल की डेफिनेशन जो है वो क्लियर कर रहा हूँ, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, ठीक है। और ये कंट्रोल कैसे हो सकता है? ये कंट्रोल हो सकता है शेयर होल्डिंग, और वोटिंग एग्रीमेंट। दो एग्रीमेंट यहाँ पे हमने देख लिए, शेयर होल्डिंग और वोटिंग एग्रीमेंट, और इन एनी अदर मैनर, और इन एनी अदर मैनर। अच्छा, मैं आपको कंट्रोल की ना एक और एग्जाम्पल देके बताता हूँ, एक और एग्जाम्पल देके बताता हूँ। कैफ़े कॉफ़ी डे के बारे में तो आपने सुना होगा, जानते होंगे आप कैफ़े कॉफ़ी डे को। कैफ़े कॉफ़ी डे के राइट Promoter ने क्या किया था, सुसाइड कर लिया था, राइट, आपको पता ही होगा पूरा जो unfortunate case cafe coffee day case में हुआ था। मान लो कि शेयर्स की बात नहीं करते, शेयर्स की बात नहीं कर रहे हम लोग, मान लेते हैं कि ऐसा हुआ कि टाटा लिमिटेड कंपनी ने कैफ़े कॉफ़ी डे में कुछ पैसा डेट की फॉर्म में इन्वेस्ट कर दिया। क्या कर दिया? डेट की फॉर्म में इन्वेस्ट कर दिया। शेयर्स नहीं लिए हैं, पैसा दे दिया और साथ में एक एग्रीमेंट कर लिया, शेयर होल्डिंग एग्रीमेंट कर लिया, और एग्रीमेंट ये कर लिया कि हम आपको पैसा इस कंडीशन पे देंगे कि आपकी कंपनी के मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट करने का राइट हमारे पास में होगा, आपकी कंपनी के मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट करने का राइट हमारे पास में होगा। तो यहाँ पे भी क्या आ गया, जैसे ही उन्होंने मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट करने का राइट ले लिया, वैसे ही क्या आ गया, वैसे ही टाटा ग्रुप के पास में कंपनी का कंट्रोल आ गया, कंट्रोल आ गया। और ये कंट्रोल कैसे आया? ये कंट्रोल आ गया लोन देकर और साथ में एग्रीमेंट करके, लोन देकर या एग्रीमेंट करके, ठीक है। डायरेक्टली का मतलब क्या होता है, जब आप खुद जाओ और शेयर ले आओ, और इनडायरेक्टली का मतलब चेहरा छुपाओ अपना तो, और अपने बिहाफ पे किसी और को आगे कर दो, अपने दोस्त को, फैमिली मेम्बर को, अपनी किसी कंपनी को कि आप शेयर खरीदो और आपके शेयर तो मेरे पास में है ही। तो उसको हम क्या बोलते हैं, indirectly, indirect route, indirect route, और ये डायरेक्ट रूट। तो समझ रहे हो ना कंट्रोल का मतलब क्या होता है? आई मेरी बात समझ में? Who has control over the affairs, company के कामकाज पे जिसका कंट्रोल हो, चाहे वो डायरेक्टली हो चाहे वो इनडायरेक्टली हो, चाहे वो शेयर होल्डर डायरेक्टर हो, शेयर होल्डर डायरेक्टर हो या फिर अदरवाइज हो, किसी भी तरीके से कंट्रोल आ गया, ठीक है। तो क्या सर Promoter की डेफिनेशन यहाँ ख़त्म हो गई? तो मैं बोलूँगा नहीं, अभी Promoter की डेफिनेशन ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, लेकिन इस डेफिनेशन को इतनी जल्दी ख़त्म नहीं किया जा सकता। अगर इस डेफिनेशन को नॉर्मली रीड करें ना, तो ये definition it will take seconds, कुछ सेकंड्स में आप इस डेफिनेशन को पढ़ लोगे, लेकिन बस आप उसको पढ़ ही पाओगे, लेकिन आप उसको समझ नहीं पाओगे। और इस डेफिनेशन को समझना देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट्स में से एक है, सबसे क्रूशल है ये डेफिनेशन।
ठीक है, पहले मैंने आपको इसका फर्स्ट पार्ट बताया जिसमें मैंने आपको बताया कि जिसका नाम लिखा हो कंपनी के प्रॉस्पेक्टस में या एनुअल रिटर्न में। ठीक है, फिर मैंने आपको बताया जिसके पास कंपनी का क्या हो, कंट्रोल हो, कंट्रोल कैसे भी क्रिएट किया जा सकता है। फिर कंट्रोल की डेफिनेशन हमने सेक्शन 2 क्लॉज 27 में देखी, मैंने आपको बता दिया। अब देखो तीसरा एस्पेक्ट, तीसरा एस्पेक्ट तीनों में से कोई भी कंडीशन एप्लीकेबल हो जाएगी तो Promoter बन जाएगा। ठीक है, अब देखो in accordance with, in accordance with whose advice, जिसकी सलाह पर, जिसकी डायरेक्शंस पे, जिसकी सलाह पर, जिसकी डायरेक्शंस पे या जिसके इंस्ट्रक्शंस, जिसको हिंदी में बोलते हैं निर्देश, जिसके इंस्ट्रक्शंस पे the board, the board of directors, company का जो बीओडी है सेक्शन 2 क्लॉज 10 में कवर होता है, board of the company is accustomed to act, मतलब कंपनी का जो बीओडी है जिसकी सलाह मशवरे पे काम करता है, जिसकी डायरेक्शंस को फॉलो करता है। ठीक है, तो जिसके डायरेक्शन पे, जिसके इंस्ट्रक्शन पे, जिसकी एडवाइस पे कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर काम करता है, वो इंसान भी क्या होता है, कंपनी का Promoter होता है, चाहे उसका नाम कंपनी के प्रोस्पेक्टस में ना लिखा हो। समझ रहे हो मेरी बात? चाहे उसका नाम कंपनी एनुअल रिटर्न में नहीं लिखा, और ये भी दिखा दिया कि इसका तो कंट्रोल भी नहीं है कंपनी के ऊपर, तो हमने कहा ठीक है, कोई ऐसा इंसान जिसके डायरेक्शन पे कंपनी के बीओडी काम करता हो, अगर करता है तो वो इंसान क्या है, कंपनी का Promoter है। ठीक है, नाउ ठीक है, कई बार देखो Promoter क्या होते हैं, कई बार Promoter कुछ फैमिलीज भी होती हैं, जैसे मैंने आपको बताया ना कि रिलायंस की जो फैमिली है वो Promoter है रिलायंस ग्रुप की, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ शेयर्स उन्हीं के पास में है, उनका कंट्रोल है। अब एक सवाल ये आता है यहाँ पे, यहाँ पे एक प्रोवाइजो है जिसके बारे में बात करें। एक सवाल यहाँ पे जो आता है वो सवाल यहाँ पे ये अराइज होता है, क्वेश्चन जो है वो अराइज होता है कि सर कंपनी में तो हम लोग भी जाएँगे तो हमारी एडवाइस पे भी तो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स काम करेंगे, नहीं करेंगे कि नहीं करेंगे? हैं? जब कंपनी में जाता है तो कंपनी में कंपनी का C F O, chartered, right, chartered क्या, C F O, right, C E O chief executive officer and C F O is chief financial officer. कि सर हम, मैं कंपनी का सी एफ ओ बन जाऊंगा या बन जाऊंगी, तो उसके बाद कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या मुझसे एडवाइस नहीं लेंगे? कंपनी में एडवाइस लेते हैं ना, किससे एडवाइस लेते हैं? चार्टर्ड अकाउंटेंट से एडवाइस लेते हैं, कंपनी सेक्रेटरी से एडवाइस लेते हैं, राइट, कंपनी की जो लीगल काउंसिल होती है उनसे कंपनी एडवाइस लेती है, C M A cost and management accountant, मतलब सीनियर प्रोफाइल पे जो लोग होते हैं जो कि ऑब्वियसली दे आर प्रोफेशनल्स। तो सर ये जो प्रोफेशनल्स होते हैं, हम लोग जो होते हैं, जब हम कंपनी में पहुंच जाएंगे तो हमसे भी कंपनी क्या करेगी, हमसे भी कंपनी एडवाइस लेगी। तो क्या हम कंपनी के Promoter नहीं कहलाएंगे? हम तो डायरेक्टर्स को बोलेंगे अरे आप हमारी एडवाइस पे काम करते हो, we are promoters man, we are promoters. तुम हमारे आगे हम्म, ऐसा बिल्कुल मत बोलना, ऐसा बोल मत देना, उनको लगेगा उन्होंने इंटरव्यू में गलती कर दी, हायरिंग के टाइम पे ये क्वेश्चन क्यों नहीं पूछा कि Promoter कौन होता है। आपकी एडवाइस ली जाएगी, but trust me provided that इस प्रोवाइजो को पूरा पढ़ लो। Nothing in sub clause C, sub clause C shall apply to a person who is merely, who is acting merely, जो कि कैसे काम कर रहा हो, in a professional capacity. So फंडा बड़ा क्लियर है, फंडा यहाँ पे बड़ा क्लियर है, जो प्रोफेशनल कैपेसिटी में काम करेगा वो Promoter नहीं कहलाएगा। ठीक है, ये लो एग्जाम्पल्स भी लिख दिए मैंने यहाँ पे। सी ए, सी एस, सी एम ए के एडवाइस पे कंपनी के बी ओ डी काम करेंगे, लेकिन इन्हें Promoter नहीं कहलाया जाएंगे क्योंकि यहाँ पे क्लियर है। ये किसने क्लियर कर दिया है? ये क्लियर कर दिया है इस डेफिनेशन ने ही। तो डेफिनेशन यहाँ पे जो है ये अपने आप में एक सेल्फ एक्सप्लेनेटरी पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है।
आ गई बात समझ में? इतनी बात आपको समझ में आ गई और मैंने आपको ये तीन चीज़ें बताई। तो तीनों चीज़, तीनों पॉइंट्स को फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। पहला मैंने आपको बताया Promoter कौन है जिसका नाम प्रोस्पेक्टस में एनुअल रिटर्न में लिखा हो। दूसरा वो जिसके पास कंपनी का कंट्रोल हो, चाहे वो डायरेक्टली हो चाहे इनडायरेक्टली हो, whether as a share holder, director और अदरवाइज। कंट्रोल के डेफिनेशन को हमने अच्छे से पढ़ लिया, सेक्शन टू क्लॉज 27। तीसरा हमने ये पढ़ा, तीनों में से कोई भी एक कंडीशन अप्लाई होनी चाहिए जिसके एडवाइस पे कंपनी के board of directors are accustomed to act, उसे Promoter कहा जाता है। इसमें C A, C S, C M A include नहीं होते, ठीक है, ये शामिल नहीं होते। आगे बढ़े इससे, चलो ठीक है, इससे आगे बढ़ते हैं। And now let's talk about the, छोटा सा मैं आपको एक बताता हूँ चीज़ कि इनकी लीगल पोजीशन क्या होती है, इनकी legal position of Promoter, company से इनका लीगली क्या रिलेशन है। छोटा सा एक पॉइंट है, मैं आपको फटाफट विद इन फाइव मिनट्स बता दूंगा ये पॉइंट, सिर्फ नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। और तो मेरा पर्पज़ ये है कि सिर्फ आपका यहाँ पे नॉलेज इन्हेंस हो। कुछ मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, I know, थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, लेकिन मेरा पर्पज़ है कि थोड़ा सा आपके दिमाग में क्लियरिटी रहे। तो देखो, जब कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो गया, यहाँ पे कंपनी का हो गया इनकॉर्पोरेशन, और जब कंपनी का इनकॉर्पोरेशन नहीं होता उस स्टेज को हम बोलते हैं क्या, उस स्टेज को हम बोलते हैं प्री इनकॉर्पोरेशन, प्री इनकॉर्पोरेशन, ठीक है। जब कोई कंपनी बन जाती है ना, जब कोई कंपनी रजिस्टर हो जाती है, तो रजिस्टर होने के बाद कंपनी में डायरेक्टर आ जाते हैं। कौन आ जाते हैं? डायरेक्टर आ जाते हैं, ठीक है, डायरेक्टर आ जाते हैं। Promoter अभी भी रहते हैं, Promoter पहले भी थे, Promoter अब भी हैं। हो सकता है कि उनमें से कुछ Promoter जो है वो कंपनी के डायरेक्टर ही बन जाए, ये पॉसिबल है। लेकिन जब कोई कंपनी प्री इनकॉर्पोरेशन स्टेज में होती है तो सिर्फ और सिर्फ Promoter होते हैं। इनकॉर्पोरेशन का मतलब कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो गया। कंपनी एक इनकॉर्पोरेशन होने का मतलब क्या हुआ, now company is a entity, a separate legal entity. Company अब एक आर्टिफिशियल पर्सन बन गई है। कौन सी पर्सन बनी, याद रखो यहाँ पे, now company is a artificial person, separate legal entity and artificial person. Is that clear? आ रही मेरी बात समझ में? सेपरेट लीगल एंटिटी है, आर्टिफिशियल पर्सन है।
लेकिन प्री इनकॉर्पोरेशन स्टेज में कंपनी का कोई लीगली ऑन पेपर्स कोई एग्जिस्टेंस नहीं होता। जब आपकी कंपनी रजिस्टर हो गई ना, तो आप कंपनी के नाम से प्रॉपर्टी खरीद लो, कंपनी अपने नाम से प्रॉपर्टी बेच सकती है, कंपनी अपने नाम से जो चाहे वो कर सकती है, कंपनी अपने नाम से केस फाइल कर सकती है, कंपनी के ऊपर केस फाइल हो सकता है, कंपनी का बैंक अकाउंट ओपन हो सकता है। मतलब कंपनी बहुत कुछ कर सकती है जब कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो जाए। कंपनी शेयर्स खरीद सकती है, कंपनी शेयर्स बेच सकती है, कंपनी एम्प्लॉयज़ को हायर कर सकती है, कंपनी एम्प्लॉयज़ को फायर कर सकती है। लेकिन ये कब होता है? जब कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो गया हो, मतलब कंपनी को रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल गया हो। जैसे कि छोटे बच्चे को पैदा होते ही हम क्या बोलते हैं, एक बर्थ सर्टिफिकेट मिलता है ना, बर्थ सर्टिफिकेट, कि वो उस दुनिया में एग्जिस्टेंस में आ चुका है, तो गवर्नमेंट की साइड से म्यूनसिपैलिटी एक बर्थ सर्टिफिकेट इशू करती है। वैसे ही कंपनी का भी एक सर्टिफिकेट होता है जिसको हम बोलते हैं उसका इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट, या जिसको हम बोलते हैं C O I, certificate of incorporation. ठीक है, क्या बोलते हैं उसको हम? उसको हम बोलते हैं C O I, certificate of incorporation. लेकिन देखो pre incorporation stage, pre incorporation stage जहां कंपनी लीगली law की नजरों में है ही नहीं, law की नजरों में है ही नहीं। ठीक है, मुझे I still remember जब मैं कॉलेज में था, एमबीए में था, तो मैंने अपने दोस्त के साथ मिलकर हमने एक कंपनी बनाई थी। मेरे एक दोस्त के साथ मिलकर मैंने कंपनी बनाई जिसका नाम था जेवी एफ वी फाउंडेशन। ठीक है, वैसे एक और कंपनी है सचिन तेंदुलकर फाउंडेशन, वो सेक्शन 8 कंपनी है, सचिन तेंदुलकर फाउंडेशन। सचिन के बारे में मुझे ज़्यादा पता रहता है क्योंकि सचिन को मैं इतना फॉलो करता हूँ, इतना फ़ैन हूँ सचिन का, तो मैं I am a big fan of Sachin, Sachin Tendulkar, ठीक है, बचपन से। तो हमने एक कंपनी बनाई जय वीरू एफ वाई, एफ वाई की फुल फॉर्म मत पूछना, right, J V F V, J V F V not Y, J V F V foundation हमने बनाई, लेकिन वो कभी पेपर्स में आई नहीं, वो सिर्फ हमारे नोटबुक के पेपर्स में आई, हमारे आइडियाज़ में रही, लेकिन कभी रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ। ठीक है, तो देखो जो, जो पेपर पे जो आ जाए, रजिस्टर हो जाए, उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम बोल देते हैं कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो गया। Now we are talking about, देखो प्री इनकॉर्पोरेशन में कौन होता है, सिर्फ कंपनी के होते हैं प्रमोटर्स, और कोई नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ प्रमोटर्स हैं, जिनको हम बोल देते हैं कि they are basically parents of the company. ये कंपनी के, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि ये कंपनी के पेरेंट्स हैं जो कंपनी को बर्थ देंगे, जो कंपनी को जन्म देंगे। तो जन्म देने वाले कंपनी कौन हो गए, प्रमोटर्स हो गए। ठीक है, लेकिन याद रखना, हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ना, हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में एक टॉपिक पढ़ते हैं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी। हम पार्टनरशिप में ही बोलते हैं कि एक पार्टनर दूसरे पार्टनर का क्या होता है, एजेंट होता है। लेकिन याद रखना, Promoter कभी भी कंपनी का एजेंट नहीं होता।
तो अगर कोई क्वेश्चन ऐसा आपसे पूछा जाए तो ये कंपनी का एजेंट कभी नहीं है। हाँ, डायरेक्टर कंपनी का एजेंट हो गया वो अलग बात है, डायरेक्टर कंपनी का एम्प्लॉय भी हो सकता है, ठीक है। तो Promoter होता कौन है फिर? एजेंट भी नहीं है कंपनी का। मैंने तो आपको बोल दिया पेरेंट होता है एक तरीके से, लेकिन law की नज़रों में इस वर्ड का कोई एग्जिस्टेंस नहीं है जो मैंने आपको वर्ड बताया। ट्रस्टी, ये ट्रस्टी भी नहीं होता, ये कंपनी का एम्प्लॉय भी नहीं होता। अब सर एजेंट क्यों नहीं है? क्योंकि कंपनी जो है ना वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कॉम्पिटेंट नहीं है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगाओ, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जिसमें क्या लिखा हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए आप कॉम्पिटेंट हो, और कंपनी तो अभी law की नज़रों में एग्जिस्टेंस में आई ही नहीं है, तो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कॉम्पिटेंट कैसे हो गई? जब कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद कंपनी शेयर्स खरीद ले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट कर ले शेयर्स खरीदने का, एम्प्लॉय हायर कर ले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कंपनी रजिस्टर हो चुकी है। लेकिन जब तक कंपनी का रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ तब तक कंपनी प्रिंसिपल कैसे बन सकती है? और अगर कंपनी प्रिंसिपल नहीं बन पाएगी तो Promoter कंपनी का एजेंट कैसे बन सकता है? ठीक है, तो Promoter जो है ना तो एजेंट है ना ट्रस्टी है, तो हम ये बोलते हैं कि सिर्फ एक there is relation of fiduciary. Fiduciary का मतलब होता है relationship of trust and confidence. तो इसका क्या बनता है, कंपनी के साथ एक फिड्यूशरी रिलेशन बनता है। Promoter ने पूछा कंपनी को, हम आपके हैं कौन, हम आपके हैं कौन, क्योंकि ना तो हम law की नज़रों में तो आपके कुछ भी नहीं है, तो हम बोल देंगे क्या कि फिड्यूशरी रिलेशनशिप है, acting in good faith for beneficiary. Beneficiary कौन है? कंपनी है। तो बस कंपनी के लिए काम करेगा, इतनी बात आप समझ लो। ना तो ट्रस्टी है और ना ही वो क्या है, कंपनी का एम्प्लॉय है। ठीक है, Promoter की ड्यूटी ये होती है कि वो कोई भी अगर सीक्रेट प्रॉफिट अर्न कर रहा है ड्यूरिंग द इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस तो वो उसको रिवील करे, तो वो उसको रिवील करे, ये उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक है, Promoter पैसा भी लगाता है कंपनी को बनाने के लिए, कंपनी को बनाने के लिए पैसा भी लगाता है, लेकिन कंपनीज एक्ट में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है कि कंपनी जो है वो Promoter को कॉम्पनसेट करेगी जो पैसा Promoter ने कंपनी को बनाने के लिए लगाया। हाँ, ये कर सकती है कंपनी उसको कॉम्पनसेट करने के लिए कि कंपनी उसको जो है वो किसी तरीके का कोई कमीशन पे कर दे या उसको शेयर्स इशू कर दे फेस वैल्यू पे इन फ्यूचर। कंपनी की तरफ से अपने Promoter को शेयर जो है वो फेस वैल्यू पे इशू कर दिए जाएं।
इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंसेस जो प्रमोटर करता है, ठीक है, तो देखो यहाँ हमने बोल दिया ये हो गया रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन हो गया और यहाँ कंपनी बन गई सेपरेट लीगल एंटिटी। तो जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ उसको मैं अभी एक्सप्लेन भी कर देता हूँ, ठीक है। और ये आ गई हमारी प्री इनकॉर्पोरेशन स्टेज, ठीक है। तो इस प्री इनकॉर्पोरेशन स्टेज में लेट्स सपोज कंपनी के लिए ना ऑफिस लिया है, क्या लिया है? कंपनी के लिए ऑफिस चाहिए, कंपनी के लिए लैंड चाहिए। तो कंपनी के लिए जो ऑफिस चाहिए या जो कंपनी के लिए लैंड चाहिए वो किसने दिया? वो दिया प्रमोटर ने। मान लो एक कंपनी के पाँच प्रमोटर्स हैं, everyone is investing fifty lakh each, पाँच प्रमोटर्स हैं, ढाई करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं प्रमोटर्स एक कंपनी को बनाने में, ठीक है। उसमें से एक प्रमोटर है वो ये बोलता है कि मैं लैंड दे रहा हूँ, एक प्रमोटर है वो ये बोलता है कि मैं लैंड दे रहा हूँ ऑफिस के लिए। दूसरा प्रमोटर है वो बोलता है कि मैं लैंड दे रहा हूँ फैक्ट्री के लिए लैंड दे रहा हूँ। मतलब दोनों प्रमोटर्स जो हैं वो अपना अपना लैंड जो है वो कंपनी को दे रहे हैं। टोटल प्रमोटर्स कितने हैं? टोटल प्रमोटर्स है पाँच। तो ये बेसिकली जो अपनी लैंड जो है वो बेच रहे हैं। किसको बेच रहे हैं? जो कंपनी बन रही है ना उसको अपनी लैंड बेच रहे हैं। तो अब ऑफिस के लिए जो लैंड दे रहा है प्रमोटर, मान लो उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी वैल्यू है ट्वेंटी लैक्स, बीस लाख उसकी वैल्यू है। लेकिन वो कंपनी को सेल कितने में कर रहा है? वो झूठ बोलकर सेल कर रहा है उस लैंड को कितने अमाउंट में? फिफ्टी लैक्स में। इसके साथ जो पूरा कॉन्ट्रैक्ट होगा वो कंपनी रजिस्ट्रेशन होने के बाद में ही होगा, ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, क्योंकि कंपनी अभी एग्जिस्टेंस में नहीं आई है। लेकिन ये कितने में बेच रहा है? फिफ्टी लैक्स में। तो यहाँ पे ये प्रमोटर बेसिकली क्या कर रहा है, ये सीक्रेट प्रॉफिट कमा रहा है। ये अपने बाकी प्रमोटर्स को चीटिंग कर रहा है उनके साथ में, ये कंपनी साथ में क्या कर रहा है, चीटिंग कर रहा है, क्योंकि वैल्यू जिसकी बीस लाख रुपए है उसको सेल कर रहा है पचास लाख में। तो ये क्या अर्न कर रहा है, ये सीक्रेट प्रॉफिट अर्न कर रहा है। तो जब सीक्रेट प्रॉफिट जब कोई प्रमोटर अर्न करता है तो उस केस में कंपनी उसके ऊपर केस फाइल कर सकती है, ठीक है। अब देखो फैक्ट्री के लिए लैंड दे रहा है, फैक्ट्री के लिए लैंड दे रहा है जिसकी वैल्यू है फोर्टी लाख रुपीस।
दूसरा प्रमोटर, ठीक है, चलो ये मैंने बोल दिया, ये बी है और ये ए है, दोनों को अलग-अलग करते हैं, दोनों को अलग-अलग करते हैं। बी बोलता है वैल्यू 40 लाख रुपए है, लेकिन अगर मैं उस प्रॉपर्टी को मार्केट में बेचूंगा तो वो बोलता है कि मैंने इस प्रॉपर्टी को 40 लैक्स में बाय किया था। वो ये बोलता है कि मैंने इसको बाय किया था 40 लैक्स में और सेल करूंगा 80 लैक्स में। तो यहाँ पे ये क्या कर रहा है, यहाँ पे ये कर रहा है डिस्क्लोज। किसको डिस्क्लोज कर रहा है? ये प्रॉफिट को डिस्क्लोज कर रहा है। तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रमोटर प्रॉफिट कमा सकता है, बट प्रमोटर सीक्रेट प्रॉफिट नहीं कमा सकता। क्या अर्न नहीं कर सकता? सीक्रेट प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकता। वो प्रमोटर बोल सकता है कि देखो मैं अपनी लैंड कंपनी को देने के लिए तैयार हूँ, 40 लाख में मैंने बाय किया था, अगर मैं उस प्रॉपर्टी को मार्केट में सेल करूंगा, कंपनी को सेल नहीं करता, किसी और को सेल करता हूँ, तो I will make 80 lakh rupees. और अगर कंपनी से ही मुझे 80 लाख रुपए मिल जाएंगे। बाकी प्रमोटर्स ने कहा ठीक है, आपने क्लियरली हमें बता दिया, आपने झूठ नहीं कहा, बिल्कुल ठीक है, आपको ये पैसा मिल जाएगा। और ये जो प्रॉफिट जो वो कमाता है ना, वो किसको रिवील करना पड़ता है? वो किसको रिवील करना पड़ता है? वो independent and competent board of directors को रिवील करना पड़ता है। कंपनी के या तो उनको रिवील करे, या कंपनी के आर्टिकल्स में रिवील करे, या कंपनी के प्रोस्पेक्टस में रिवील करे, या कंपनी के शेयर होल्डर्स को रिवील करे। बेसिकली अगर कोई प्रॉफिट कमाया है प्रमोटर ने, उसको रिवील करना होगा, और वो सीक्रेट प्रॉफिट नहीं कमा सकता। कोई भी प्रमोटर छुप के प्रॉफिट नहीं कमा सकता। और प्रमोटर अगर ड्यूरिंग द इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस कोई झूठ बोलता है तो इंफॉर्मेशन गलत देने के लिए उसके अगेंस्ट में केस हो सकता है, वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो सकता है, उसके ऊपर केस हो जाएगा और डैमेजेस भी प्रमोटर से क्लेम किए जा सकते हैं। सेक्शन 7 में एंड सेक्शन 447 में इसका प्रोविजन है। किसमें प्रोविजन है? Section 7 and section 447 of the companies act. ठीक है, प्रमोटर किसी कंपनी को बनाने के लिए जो भी एक्सपेंसेस करता है ना, प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंसेस उसको बोलते हैं। कौन से एक्सपेंसेस होते हैं? Pre incorporation expenses. अब आप बोलोगे सर एक्सपेंसेस कौन कौन से होते हैं? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को फीस देगा, एक्सपेंसेस। प्रोफेशनल को तो हायर करेगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट को हायर करेगा कि कंपनी बनानी है, प्रैक्टिसिंग को हायर करेगा, उसको फीस देगा, एक्सपेंसेस। कंपनी की जो पेड अप कैपिटल डिसाइड करेंगे वो लोग, मिनिमम पे कोई लिमिट नहीं है, लेकिन जो डिसाइड करेंगे वो भी तो देगा प्रमोटर।
वो कंपनी को देगा, कंपनी के लिए ऑफिस भी लेगा। तो जितनी भी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं कंपनी रजिस्ट्रेशन से पहले, वो सारी कौन सी होती हैं? प्री इनकॉर्पोरेशन फॉर्मेलिटीज़। और उसमें जो एक्सपेंसेस लगते हैं उनको बोलते हैं प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंसेस। तो इसके बारे में ना article of association, article of association जिसको हम बोलते हैं शेड्यूल वन टेबल एफ, अगर कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है तो schedule one of the companies act table F, जिसमें कि मॉडल आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है, कौन से हैं? मॉडल आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है, उसकी रेगुलेशन नंबर 62 है। यहाँ पे रेगुलेशन नंबर 62 आप कभी देखोगे ना तो उसमें लिखा हुआ है कि कंपनी कैसे अपने प्रमोटर्स को रिम्बर्स कर सकती है, जो पैसा उन्होंने तब लगाया था जब कंपनी का रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ था, तो वो उसको पे कर सकती है। सो दिस इज़ लाइक कि बच्चा जब छोटा होता है तो पेरेंट्स उसके ऊपर पैसा लगाते हैं, उसके एजुकेशन पे, उसकी अपब्रिंगिंग पे, और जब वो बच्चा बड़ा हो जाता है और जब उसकी जॉब लग जाती है और ही स्टार्ट्स अर्निंग, तो उसके बाद में वो अपने पेरेंट्स को देता है ना पैसा ला के कि आपने मेरे लिए इतना कुछ किया तो मेरी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं भी अपने पेरेंट्स के लिए कुछ करूँ। तो कंपनी ही कुछ ऐसा ही करती है अपने प्रमोटर्स के साथ। या तो कंपनी उनको कमीशन दे देती है, ब्रोकरेज दे देती है, या कंपनी कई बार क्या करती है उनसे उनको शेयर इशू कर देती है फेस वैल्यू पे, डिस्काउंट पे कंपनी इशू नहीं कर सकती तो कंपनी फेस वैल्यू पे प्रमोटर्स को शेयर्स इशू करके उनको किसी तरीके से company compensates them after its incorporation. आ गई मेरी बात समझ में? पूरी बात क्लियर है आपको? प्री इनकॉर्पोरेशन दिमाग में समझ में आ गया, सेपरेट लीगल एंटिटी समझ में आ गया आपको। Promoter को पैसा कमाना है तो वो सीक्रेट प्रॉफिट ना कमाए, प्रॉफिट कमाने में हमें एतराज़ नहीं है, बट सीक्रेट प्रॉफिट ना कमाए किसी भी तरीके से, और जो प्रॉफिट कमाए उसको रिवील करे independent and competent board of directors को, या फिर कंपनी के आर्टिकल्स में, या कंपनी के प्रोस्पेक्टस में, या फिर शेयर होल्डर्स को, ठीक है, उनको रिवील करे। और Promoter की लायबिलिटी देखो कब कब आ सकती है। सेक्शन सेवन सबसे पहले, अगर कंपनी इनकॉर्पोरेशन के टाइम पे गलत इंफॉर्मेशन सबमिट की हो, if any wrong information has been submitted by the promoter, section seven. उसके बाद अगर प्रोस्पेक्टस में मिस स्टेटमेंट होता है जो मैंने आपको बताया, ठीक है, तो ये इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, आगे पढ़ेंगे हम इसको। जब टॉपिक आएगा प्रोस्पेक्टस का तो वहाँ हम पढ़ेंगे, there we will discuss misstatement क्या है और कौन कौन सी लायबिलिटी प्रमोटर्स के ऊपर आ सकती है। Is it clear? समझ में आया आपको पूरा Promoter का पूरा रिलेशन समझ में आया, क्या कनेक्शन है क्या नहीं है, डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है, लायबिलिटी आपको मैंने बता दी, ड्यूटी उनकी ये है कि वो सीक्रेट प्रॉफिट को रिवील करेंगे, वो डिस्क्लोज करेंगे सारे मटीरियल फैक्ट्स को। कौन से फैक्ट्स को? Material facts. अब मटीरियल फैक्ट्स कौन से होते हैं? मटीरियल मतलब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। इमटीरियल फैक्ट्स कौन से होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट नहीं होते, उसको बोलते हैं इमटीरियल, और मटीरियल वो जो इंपॉर्टेंट होते हैं।
डिलीजेंटली काम करेंगे, डायरेक्टर्स को अपॉइंट करेंगे, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कंपनी के फर्स्ट डायरेक्टर्स को अपॉइंट करना, ये भी प्रमोटर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई है। ये सारे पॉइंट आई होप आपको पूरी तरीके से क्लियर हैं। कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, और अगले वीडियो में अब हम ये बात करेंगे कि प्रमोटर्स किस तरीके से कंपनी को इनकॉर्पोरेट करते हैं। राइट, थैंक यू.